यस ऑफिसर, यहाँ कैसे आना हुआ? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है?
यस, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अभी लॉकडाउन खत्म नहीं हुआ और आपने school कैसे ओपन कर दिया? आपने लॉकडाउन को मज़ाक समझा हुआ है। ऐसा थोड़ी होता है। आपने school चालू कैसे कर दिया बिना सरकार के परमिशन से?
इसके लिए आप हमारे school के सबसे टैलेंटेड, होनहार और हैंडसम टीचर से बात कर लो।
हाँ तो बुलाइए अपने हैंडसम और टैलेंटेड टीचर को, जरा हम भी तो मिले उनसे।
होशियार खबरदार, शास्त्री जी हाजिर हों।
इतनी जल्दी? मैं तो बस यही कहूँगा कि जितना मुझसे बच सकते हो बचो। देखो जो हम पूछ रहे हैं उसका सही सही जवाब दे दो, नहीं तो बचने की जरूरत आपको पड़ेगी, हम पहले बता दे रहे हैं।
आप बस इतना ही बता दो कि आपने लॉकडाउन में school कैसे ओपन किया।
देखो ऑफिसर, जो हमारा एरिया है वो ब्लू जोन में आता है।
ब्लू जोन? ये पबजी है क्या जो ब्लू जोन में आता है?
सरकार ने तो सिर्फ तीन ही जोन बनाए थे, ग्रीन, ऑरेंज और रेड। ये चौथा जोन आपने कहाँ से बना दिया? देखो ऑफिसर, हम जोन के बातों पर बहस नहीं करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, केवल दो घंटे के लिए बच्चों को बुलाया गया है, सिर्फ उनका result देना है, उसके बाद सभी बच्चों की छुट्टी कर दी जाएगी। ठीक है शास्त्री जी, हम अध्यापकों की इज्जत करते हैं, इसलिए आप दो घंटे के बाद छुट्टी कर देना और आगे से लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तभी बच्चों को school में बुलाना। चलिए चलते हैं, नमस्कार। सभी बच्चे चुप करके बैठ जाओ और जितना मुझसे बच सकते हो बचो।
सर जी, school में पुलिस आई थी तो क्या हुआ? आपको बुलाए थे, आपका पिछवाड़ा बच तो गया, सूझा तो नहीं?
ओए चुप करके बैठ जा, वरना मेरा पिछवाड़ा तो नहीं सूझा लेकिन तेरा पिछवाड़ा जरूर सूझ जाएगा। चुप करके बैठा रहे और जितना मुझसे बच सकता है बच।
सर जी मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि ये गर्मियों की छुट्टियाँ कब से पड़ेंगी, बता दीजिए।
ओए थोड़ी शर्म कर ले तू, दो तीन महीने से छुट्टियां चल रही हैं लेकिन फिर भी तेरा पेट नहीं भरा। अब तुम लोगों में से कोई बकवास नहीं करेगा, सब लोग चुपचाप बैठे रहो और जितना मुझसे बच सकते हो बचो। तो बच्चों तुम लोग ये बताओ, इन छुट्टियों के दिनों में तुम लोगों ने क्या मिस किया है? किस चीज की सबसे ज्यादा तुम लोग को याद आई है?
सर सबसे ज़्यादा तो गर्लफ्रेंड की याद आई है।
सर जी, मैंने गोलगप्पा बहुत मिस किया है जी, मेरा बहुत गोलगप्पा खाने का मन था। सर जी, मैंने और कबड्डी मिस किया है जी, बहुत दिन हो गया कबड्डी नहीं खेला हूँ दोस्तों के साथ।
सर जी हम अपनी नानी को बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत दिन हो गया नानी के यहाँ नहीं गए हैं, हर संडे को जाते थे उनके यहाँ।
अरे नालायकों, मैं तुम लोगों से क्या पूछ रहा हूँ और तुम लोग क्या जवाब दे रहे हो? तुम लोगों में से किसी ने school को मिस किया, क्लास को मिस किया, अपने टीचरों को मिस किया, या किसी ने मुझे मिस किया? सबके सब नालायक हो। चुप करके बैठ जाओ और जितना मुझसे बच सकते हो बचो। तो बच्चों, आप लोगों का result आ चुका है, जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सभी लोग सांस रोक के और दिल थाम के बैठ जाएँ। आपका पेपर में किया धरा सब आपके सामने आने वाला है। आप लोगों को ये जान के बहुत दुख होगा कि आप लोगों का result बहुत ही गंदा आया है और जितना भी गंदा है वो आपके हाथ में भी आ जाएगा। तो सभी लोगों को मैं पेपर दे रहा हूँ, सभी लोग अपना अपना पेपर चेक करेंगे। अगर उसमें कोई मिस्टेक है तो सही करवा लें और कल सभी लोग इस पेपर पे अपने अपने पेरेंट्स का साइन करवा के लेके आएँगे। Okay Sir.
okay sir.
हाँ राजू, तुझे क्या लगता है, पास होगा तू या फेल?
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे मैं फेल हो जाऊं चाहे पास हो जाऊं, क्योंकि मेरे को टिकटॉक स्टार बनना है।
इसका मतलब आप चाहे फेल हो या पास, टिकटॉक स्टार बन सकते हो।
यस ब्रो, बिल्कुल बन सकते हो। ये ले राजू, अपना पेपर पकड़। सर जी ये क्या है, आपने मेरा पेपर तोड़ मरोड़ दिया, गोल करके दे दिया आपने मेरे को, इसका क्या मतलब है? क्योंकि तेरे पेपर में जीरो नंबर आए हैं, इसलिए मैंने जीरो बना के तेरे को दिया है। ध्यान से देख उसको।
मुझे लगा सर जी उसको अंडा दे रहे हैं।
बात एक ही है यार, जीरो हो या अंडा।
हाँ तू सही बोल रहा है।
ये ले रे पप्पू, अपना पेपर पकड़, उसका मत देख।
ये क्या सर, सिर्फ दस नंबर, बस इतना ही?
ध्यान से देख रहे नालायक, माइनस दस है।
माइनस दस, ये कैसे हो सकता है? माइनस में तो नंबर आ ही नहीं सकता।
तेरा आ सकता है क्योंकि तूने अपना नाम तक गलत लिखा है। अपने रिश्तेदारों का नाम, डेट, तारीख, मम्मी पापा, चाचा चाची, सबका नाम तूने गलत लिखा है।
मैं अपने पापा को बुलाकर लाऊंगा, देख लेना।
ये ले रे गोलू, अपना पेपर चेक कर।
ये क्या सर, जीरो नंबर लिखा हुआ है और साथ में लिखा हुआ है कि सौ रुपया फाइन भरो। इसका क्या मतलब हुआ? क्या मजाक है ये?
अरे नालायक, ये मजाक नहीं है, ये सच्चाई है। तेरे सारे आंसर गलत हैं और तूने सौ पेज भर दिए थे। सौ पेजों को चेक करते करते मेरा हाथ दर्द होने लगा, लेकिन तेरे एक भी आंसर सही नहीं मिले। सारे के सारे तूने गलत लिखे हैं। इतना चेक किया हूँ इसलिए सौ रुपए जुर्माना पड़ता है इसका। मेरा पूरा टाइम खराब हो गया इसके पीछे। और चुपचाप सारा फाइन जमा करवा देना, और जितना मुझसे बच सकता है बच। हाँ रे समोखन, तू खड़ा हो जा, अब तेरा result है। वैसे तो तू पेपर में पास।
ओहो, मैं पास हो गया।
बैठ जा, पर नहीं हो पाया। ये देख, सिर्फ पच्चीस नंबर है तेरे।
कोई नहीं समोखन, बहुत गलत हुआ तेरे साथ, तेरी फीलिंग समझता हूँ मैं।
तू भी खड़ा हो जा रे मोनू।
हाँ जी सर।
नंबर तो तेरे दो ही कम रह गए हैं, बस एक दो पर्ची और चला लेता तो तू पास हो जाता।
आपको कैसे पता चला पर्ची के बारे में?
पता लग जाता है बेटे, मैं मास्टर हूँ तुम्हारा। ये ले, तू भी फेल है।
खड़ा हो जा रे गग्गू तू। सर जी मैं पास हूँ। हाँ बिल्कुल वो भी पीछे से। दूसरे नंबर पे आया है तू। पीछे से मतलब? मतलब सिर्फ़ एक ही बच्चे का नंबर तेरे से कम है बाकी सभी बच्चों का नंबर तेरे से ज़्यादा है।
बैठ जा यार बैठ जा फेल है तू।
क्या? फेल हूँ?
प्रिंसिपल सर आ गए प्रिंसिपल सर। वो देखो प्रिंसिपल सर आ गए प्रिंसिपल सर.
आइए सर आइए। आइए सर आइए अंदर आइए।
Good morning sir.
Good morning sir.
Good morning बच्चों। आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है और एक बुरी खबर है। तो पहले कौन सी सुनाऊं?
सर जी पहले बुरा वाला खबर सुना दो क्योंकि रिज़ल्ट सुन के हमारा वैसे ही बुरा हाल है तो इससे बुरा क्या होगा? तो आप पहले बुरी खबर सुना दो।
सर जी आप ऐसा कीजिए दोनों खबर सुनाइए। मैं डिसाइड करूँगा कि कौन सा खबर अच्छा है कौन सा खबर हमारे लिए बुरा है।
आप लोगों की ऑनलाइन क्लास कैंसिल की जाती है। आज से आप लोगों की कोई भी ऑनलाइन क्लास नहीं होगी, क्योंकि टीचरों के डिस्कशन से पता चला है ऑनलाइन क्लासेस में तुम लोगों की पढ़ाई नहीं हो पा रही है।
Okay sir.
ये तो अच्छी खबर है।
हाँ जी।
आगे बताइए।
सर जी अब अच्छी वाली खबर भी सुना दो।
अच्छी खबर यह है कि शिक्षा मंत्री के हवाले से खबर आया है कि कोरोना के चलते कुछ बच्चों का पेपर नहीं हो पाया था, इसलिए इस साल सभी बच्चों को पास कर दिया गया है। आप लोग अपना अपना एडमिशन अगली क्लास में करवा लो।